Hello friend, good afternoon. आज हम लोग न्यू टॉपिक PRAGMATISM पढ़ने वाले हैं, बट उसके पहले मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ एंड कुछ गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। जो लोग मेरे साथ फ्री हैं, डोंट वरी, उनका जैसे कंटेंट चल रहा है वैसे ही चलेगा। जो ऑलरेडी अनअकैडमी में प्लस पर हैं वो मुझे प्लस पे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के अंदर फॉलो कर सकते हैं। वहाँ मैं आप लोगों के लिए different different quizzes, different different mock test and जितना हो सकता है आपको आपके Jrf तक पहुँचाने के लिए हर वो कोशिश करूँगी। तो अगर आप आइकॉनिक में हैं तो please come, uh, come under me, follow me, मेरे कोड को यूज़ करो। I will share the code with you. उस कोड को जब आप यूज़ करोगे तो I will get touch with you, मैं डायरेक्टली आपसे टच में होंगी एंड हर कुछ आपका स्ट्रैटेजी क्या है, आप कहाँ वीक हो, कैसे हो, क्या हो, हर कुछ मैं उस आइकॉनिक के अंदर समझाऊंगी एंड हर एक छोटे छोटे पॉइंट का आप पे नज़र रखूँगी, आपके ट्रैक पे, आपके पढ़ाई पे ट्रैक रखूँगी। अगर आप कहीं डीमोटिवेटेड हो तो वहाँ आपको मोटिवेट करूँगी और आप कहीं हो रहा है कि नहीं हो पा रहा मुझसे या कुछ भी किसी भी पॉइंट पे, किसी भी टॉपिक पे, everywhere if you are not there, if you are facing any difficulty, any challenges, I am there for you. मैं वहाँ हूँ आप लोगों के लिए। सो, आज ही मैंने ऑन बोर्ड किया है, ऑन बोर्डिंग अनअकैडमी के साथ किया है, इसके पहले मुझे ये नहीं पता था। So this is a good news for जो लोग प्लस में हैं उनके लिए, वो मुझे डायरेक्टली आइकॉनिक के अंदर कर सकते हैं। और भी इस आइकॉनिक के अंदर क्या-क्या है मैं एक अलग से वो वीडियो बनाऊंगी ताकि आप सेटिस्फाइड हो कि हाँ लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर मैं प्लस लर्नर थी कुछ दिन के लिए और मुझे मेरे टाइम ये आता तो मैं इसको ज़रूर लेती, बिकॉज ऑनेस्टली ट्रस्ट मी, जब मैं ये सुनी एज अ कोच, मैं जब सामने से सुनी कि क्या-क्या वर्क है, वेरी फैंटास्टिक, बहुत ही मस्त वर्क है। हम एजुकेटर्स के साथ सिर्फ पढ़ सकते हैं, लेकिन हम ये सारे एजुकेटर हर एक बच्चे पे ध्यान नहीं देते हैं और हर एक एजुकेटर हर कुछ पे ध्यान नहीं दे पाते हैं, है ना। बट इसमें ये आइकॉनिक में थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, जो हमें प्लस में मिलता है वही मिलेगा, थोड़ा और एक्स्ट्रा हमारे Jrf को 110% श्योरिटी के साथ ये कराएगा। अगर हम जैसे प्लस में ह-, एजुकेटर के हर एक बात को फॉलो करते हैं वैसे ही आइकॉनिक में भी फॉलो करेंगे तो कंफर्म है यहाँ पे हमारे ट्रैक रिकॉर्ड के साथ कहाँ गिर रहे हैं, किस टॉपिक पे नीचे हैं, किस टॉपिक पे उठ रहे हैं, किस टॉपिक पे क्या फोकस करना है, ये देखते हुए चलेंगे। ये दे-, सारा कुछ आपको बताया जाएगा कैसे क्या करना है, तो वहाँ पे चलेंगे, है ना। तो आज स्टार्ट करते हैं PRAGMATISM के लिए new topic. And free learner, please आप बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, मैं शुरू से आपके लिए थी, आपके लिए हूँ एंड हमेशा जैसे हमारा मॉक टेस्ट चलता है वैसे ही चलेगा, जैसे हमारा लेसन चलता है सब कुछ वैसे ही चलेगा। सो बिल्कुल भी डोंट वरी, फाइन।
हाँ ऑफ कोर्स अब मैं किसी के साथ, किसी फर्म के साथ जुड़ रही हूँ तो वहाँ मुझे थोड़ा मोर कंट्रीब्यूशन देना होगा, बट ऐसा मत सोचना, आपको भी मैं रेगुलर टू रेगुलर, यहाँ मैं फ्री लर्नर में जान नहीं पाती कि कौन-कौन मुझे देख रहा है या कौन-कौन मेरे वीडियोस को देखता है। मैं 4 से 5 नाम के अलावा मैं किसी को नहीं जानती कि मेरे वीडियोस को कौन देखता है। और आज मैं उन पाँचों का नाम लूँगी भी, क्योंकि मैं अब इन पाँचों को भी स्पेशली देख के बताऊँगी कि हाँ ये पाँच भी मेरे को फॉलो करते हैं, हर हमेशा कोई डाउट हुआ तो पूछते हैं, मेरे वीडियोज़ को लाइक करते हैं एंड रेगुलरली मेरे वीडियोज़ के पास आके देखते हैं। तो सबसे पहले शर्मिष्ठा, ये रेगुलर मैं वीडियो नहीं डालती हूँ तो मुझसे पूछती है मैम वीडियो डाले क्या, है ना। दूसरा शशि, ये भी मेरे वीडियोस को अब फॉलो करने लगा है। विप्लव, ये भी मेरे वीडियो को पह-, पहले नहीं, इधर जाना है तब से फॉलो कर रहा है। जन्मेजय, ये भी एक है जो मेरे वीडियोस को देखता है, फाइन। रिंकी पांडा, ये भी एक है जो मेरे वीडियोस को देखती है एंड कमेंट करती है। And the six one is Prakash, जो मुझसे कभी-कभी बात करता है, मुझसे कभी-कभी कुछ पूछ-, पूछता है, बट ये नहीं कंफर्म हूँ कि वो मेरे हर वीडियोस को देखता है या नहीं देखता। तो ये 6-7 हैं जिन सा, इन सातों को मैंने स्पेशली डायरी में नोट किया है। और अब मैं जैसे उनके लिए, जैसे मैं आइकॉनिक में कुछ स्पेशल करूँगी वैसे ही यहाँ भी करूँगी। सो डोंट वरी, आप सात को मैं पक्का Jrf दिलवा के रहूँगी अगर आपका Jrf या NET है, क्योंकि मैं आप सात को अभी पर्सनली जानने लगी हूँ, जिसको मैं जान रही हूँ मैं उसकी बात कर रही हूँ। और भी जो मेरे वीडियोस देख रहे हैं वो तो ऑलरेडी फ़ायदा उठा ही रहे हैं। अगर मुझ मैं नहीं जान पा रही हूँ उनको तो बिल्कुल आप मुझे टेस्ट करो कि मैं भी आपका रेगुलर वीडियो देखती हूँ, ताकि मैं भी आपको आपसे रोज़ एक टास्क दूँ कि इतने टास्क को आपको ख़त्म करना है एंड मुझे इन्फॉर्म करना है that you have completed your task. Fine, ऐसे करेंगे तभी पढ़ाई हो पाएगी, वरना हम छु-, टाल देते हैं, अच्छा ये वीडियो कल देख लेंगे, कल देंगे, ऐसे करके ढेर खड़ा हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, जिसके कारण हम वीडियोस नहीं देख पाते हैं। फाइन, तो ज़रूर देखो एंड अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक लग, तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो। तो स्टार्ट करते हैं PRAGMATISM। तो सबसे पहले PRAGMATISM का अगर हम फिलॉसफी का डिस्कस कर रहे हैं तो डिस्कशन ऑफ फिलॉसफी क्या है, रेलेवेंस होना चाहिए। इनकम्प्लीट है किसी भी फिलॉसफी का डिस्कशन अगर हम PRAGMATISM को छोड़ दें तो। यानी PRAGMATISM एक Western Philosophy का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको डिस्कशन, डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Other schools of Western Philosophy की तरह ये one of the major philosophy है जिसको पॉपुलरली नोन, बहुत फेमस हुआ था ये फिलॉसफी, ठीक है। थोड़ा इंट्रो है। This philosophy has wider, wide educational implication. इस फिलॉसफी का एजुकेशनल इम्प्लीकेशन बहुत ज़्यादा है। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट थिंग इस फिलॉसफी का क्या है कि ये फील्ड ऑफ EDUCATION में बहुत वार्मली वेलकम किया गया और प्रैक्टिस किया गया। इस फिलॉसफी का बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस में लाया गया है ना, इस पर बहुत काम किया गया, इसको बहुत यूज़ किया गया तो इस फिलॉसफी को, ठीक है। यानी अगर हम प्रकृतिवाद के स्कूल को छोड़ दें जो दर्शन के सबसे महत्वपूर्ण स्कूल में से एक है, पश्चिमी दर्शन के अन्य विद्यालयों की तरह यह दर्शन के इतिहास में लोकप्रिय रूप से ज्ञात प्रमुख दर्शन में से एक है।
ठीक है, यह दर्शन विस्तृत शैक्षिक प्रभाव पड़ता है। इस दर्शन के बारे में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि शिक्षा के क्षेत्र में इसके योगदान का गर्मजोशी से स्वागत किया गया है, मतलब बहुत वेलकमिंग किया गया है और इसके अभ्यास सुचारू रूप से चल रहे हैं। तो ये तो एक छोटा सा जनरल डिस्कस। अब हम लोग मेन स्टार्ट करेंगे PRAGMATISM, ठीक है। सबसे पहले फिलॉसफी, इस PRAGMATISM फिलॉसफी का मीनिंग क्या है, फाइन, तो हम लोग इसको देखते हैं। तो सबसे पहला PRAGMATISM किस पे बेस है? अमेरिकन फिलॉसफी पे। ये एक अमेरिकन फिलॉसफी से आया है, अमेरिकन फिलोसफर के द्वारा भी इंट्रोड्यूस किया गया। अगर हम चीफ एक्सपोनेंट के PRAGMATISM का बात करें तो वो कौन है? William James, John Dewey, Charles Peirce and S Kilpatrick, ठीक है। ये लोग क्या हैं? एक्सपोनेंट हैं, फाइन। अब जो वर्ड PRAGMATISM है वो कहाँ से डिराइव हुआ है? तो वो दो वर्ड से डिराइव हुआ है, एक हुआ है प्रैग्मा और एक प्रैग्मेटिकोस, फाइन। एक क्या है प्रैग्मा और दूसरा है प्रैग्मेटिकोस। अगर हम प्रैग्मा की बात करें तो जो प्रैग्मा है मेरा वो, सॉरी, जो प्रैग्मा है मेरा वो मेरा क्या है? प्रैग्मा मतलब एक्शन, कोई एक्टिविटी, कोई गतिविधि, कुछ काम, कुछ कार्य है ना, तो उससे आया है, ठीक है। और द वर्ड प्रैग्मेटिको का मतलब क्या है? प्रैक्टिकेबिलिटी, जो इस चीज़ के यूटिलाइज कर, यूटिलिटी के में है, काम में आ सकता है, ये चीज़ है, ठीक है। यानी यहाँ से तो नाम से पता चल गया सीधा सीधा प्रैग्मा से क्या कि PRAGMATISM फिलोसफी में हम लोग जो भी बात करेंगे वो किस पे बात करेंगे? एक्शन पे बात करेंगे, है ना, एक्टिव, इफिशिएंट, इन सब पे बात करेंगे। और वो एक्शन कैसा होना चाहिए? जो प्रैक्टिकेबिलिटी हो, जो यूटिलिटी हो, जो हमारे काम के योग्य है। अब मान लेते हैं टाइपिंग सीख रहे हैं, ये भी एक एक्शन है, राइट। कंप्यूटर सीख रहा है एक बच्चा, ये भी एक एक्शन है। तो क्या ये दोनों PRAGMATISM में है? हो सकता है, बट सबसे ज़्यादा फोकस और सही PRAGMATISM को कौन डिस्क्राइब करे? ये कंप्यूटर सीखना। क्यों? क्योंकि ये आज के लिए हमारे यूटिलिटी है। क्या टाइपिंग आज हमारे काम में आता है कि पेपर पे टाइप करो एंड फिर वो, और फिर उसके बाद उसको प्रिंट आउट निकालो, फिर उसका ये वो, नहीं ना। सबसे ज़्यादा क्या है, कंप्यूटर पे ही हम आजकल सब कुछ करते हैं, तो वो ज़्यादा यूटिलिटी है, प्रैक्टिकेबिलिटी है, ठीक है। अच्छा, और एक और चीज़ यहाँ पे, अगर हम फादर ऑफ PRAGMATISM की बात करें तो वो कौन है? चार्ल्स पियर्स है, पियर्स है, याद रखना। हम लोग जॉन डीवी मान लेते हैं, जॉन डीवी भी हैं, लेकिन फादर्स कौन है? चार्ल्स पियर्स ही हैं। जॉन डीवी ने एक्शंस और उन सब एक्टिविटीज़ की बात की थी, इसीलिए चार्ल्स पियर्स इसके मेन एक्सपोनेंट है, ठीक है, इसके मेन फादर बोल सकते हो आप लोग, फाइन।
तो ये हो गया। Therefore pragmatism as a school of philosophy is based on action और एक्सपेरिमेंटेशन, ठीक है। इसलिए PRAGMATISM एक ऐसा स्कूल ऑफ फिलोसफी है जो किस पे बेस्ड है, एक्शन पे, कार्य पे, एक्सपेरिमेंट पे, इस पे या फिर उसके यूटिलिटी पे, ठीक है। हिंदी में भी देख लेते हैं। व्यवहारिकता मूल रूप से एक अमेरिकी दर्शन है। ये किसके द्वारा गया है? अमेरिकी दार्शनिक द्वारा पेश किया गया है। इसके मुख्य प्रतिपादक कौन-कौन है? William James, John Dewey, Charles Peirce और एस किलपैट्रिक, ये लोग हैं, ठीक है। व्यवहारिकता शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुआ है? तो ग्रीक शब्द से कौन सा, एक प्रैग्मा और एक प्रैग्मेटिकोस, ठीक है। प्रज्ञा का, प्रज्ञा नहीं, प्रैग्मा का क्या अर्थ है? क्रिया, सक्रिय या कुशल। और प्रैग्मेटिकोस शब्द का क्या अर्थ है? उपयोगिता या व्यवहारिकता, है ना। इसलिए दर्शन के एक स्कूल के रूप में व्यवहारिकता क्रिया या प्रयोग पर आधारित होती है, ठीक है, यानी उसी क्रिया या उस प्रयोग पर आधारित होगी। और एक क्रिया या प्रयोग का मापदंड इसकी उपयोगिता है। इस क्रिया या प्रयोग का मापदंड क्या है? उसकी उपयोगिता है। फाइन। टेक्निकली अगर हम बात करें, PRAGMATISM क्या है? एक फिलॉसफी है जिसमें कि एक्टिविटी और एक्सपेरिमेंट किया जाता है सबसे पहले, and on the basis of its result, और उसके रिजल्ट के बेसिस पे आइडिया और प्रिंसिपल क्या होता है, फॉर्म होता है, ठीक है। इसीलिए इस फिलॉसफी को क्या बोला जाता है? एक्सपेरिमेंटलिज्म, क्योंकि यहाँ पे हम एक्सपेरिमेंट करते हैं और अगर एक्सपेरिमेंट से कोई रिजल्ट आया तो हम उसके बेसिस पे कोई आइडिया, कोई प्रिंसिपल फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसको क्या कहा गया? एक्सपेरिमेंटलिज्म भी कहा गया है। फाइन। यानी तकनीकी रूप से व्यवहारिकता क्या है? एक दर्शन है जिसमें गतिविधि या, या प्रयोग पहले किया जाता है ना। पहले हम एक्सपेरिमेंट करते हैं कि हाँ ये चीज़ होता है, इसको एक्सपेरिमेंट करके देखना पड़ेगा। अब एक्सपेरिमेंट कर लिए, गतिविधि कर लिए, प्रयोग कर लिए, प्रयोग करके देखें कि हाँ जब वो जो हमें सोचा था उसके बेसिस, इस प्रयोग के बेसिस पे कुछ ऐसा आया है, यानी ये एक आधार आया है, एक विचार आया है, एक सिद्धांत आया और उसका निर्माण करते हैं, ठीक है। इसलिए इस दर्शन को क्या कहते हैं? प्रयोगवाद के रूप में भी जाना जाता है। अगर हम बात करें एज अ फिलोसफी, PRAGMATISM का क्या है? लॉन्ग हिस्ट्री है। Pragmatic ideas were found in the writing of Protagoras and ancient philosopher, ठीक है। एक एंशिएंट फिलोसफर थे प्रोटागोरास, इसमें PRAGMATISM के बहुत सारे दर्शन के रूप में लेखन पाए गए थे, जिन्होंने कहा कि जो मैन है वो मेजर है हर चीज़ का। Man is the measure of all things. Fine. Man क्या है? मेजर है हर चीज़ का। क्यों? क्योंकि इंसान खुद करके सीखता है तो दुख हो सुख हो सब कुछ कौन फेस करेगा? मैन फेस करेगा, है ना। तो इसलिए man is measure of all things. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत बड़ा कीवर्ड है आपके लिए और समझने के लिए भी, क्योंकि मनुष्य सभी चीज़ों का मापक क्यों है? क्योंकि मनुष्य ही सब कुछ कर रहा है। एक्शन कौन करेगा? भगवान आके करेंगे? भूत आके करेगा? नहीं ना, एक्शन तो हम ही करेंगे, as a human being, as a man हम करेंगे। तो हम ही हर कुछ को नाप रहे हैं, जोख रहे हैं, परख रहे हैं, है ना। तो इसलिए मैन ही सब कुछ का मेजर है। दुख हो सुख हो खुशी हो, सब कुछ के मेजर कौन है? मैन है। और ये कौन बोलता है? प्रोटागोरास के PRAGMATISM में बोला गया है, ठीक है।
यानी एक दर्शन के रूप में प्रगतिवाद का एक लंबा इतिहास रहा है। प्राचीन आदर्श प्रोटागोरस के लेखन में पाए गए हैं, जो एक प्राचीन दार्शनिक ने कहा मनुष्य सभी चीज़ों का मापक है। ठीक है, अब विलियम जेम्स ने क्या बोला कि pragmatism is a temper of mind and attitude, it is also theory of the nature of ideals and truth and finally it is a theory about reality. मतलब ये बोला है कि जो विलियम जेम्स थे उन्होंने ये ओपिनियन दिया है कि PRAGMATISM क्या है, हम एक टेम्पर है, एक आइडिया है। मतलब अगर हिंदी में देखें कि व्यवहारिकता मन और जैसे एक स्वभाव है ना, या आदर्श और सत्य, सत्य की प्रकृति का एक सिद्धांत भी है। और अंत में ये किसकी बात करता है, रियलिटी की ही बात करता है, है ना, वास्तविकता की बात करता है। तो यही बात यहाँ भी बोला जा रहा है कि PRAGMATISM क्या है, विलियम जेम्स ने बोला कि PRAGMATISM एक टेम्पर है किसका, माइंड और एटीट्यूड का, है ना, और इसीलिए theory of nature of ideals and truth भी है। आइडियल्स, आइडिया नहीं है, आइडियल्स है। और फाइनली ये किसका, रियलिटी का है। अगर हम इस बात को जॉन डीवी के वर्ड्स में बोले हैं तो इसका उनका मतलब था वैल्यू क्या है, अनस्टेबल है, जैसे कि क्लाउड, जैसे कि बादल। अगर हम आसमान में जो बादल होते हैं अगर हम उनको देखें, है ना, तो कभी ऐसे हैं, थोड़ी देर बाद ये मूव करेंगे, कभी ऐसे हो जाएँगे, है ना, कभी इस तरह से हो जाते हैं, यानी अनस्टेबल है, चेंज होते रहता है, है ना, कभी रहते हैं कभी नहीं रहते हैं। तो उसी तरह से PRAGMATISM में भी जो वैल्यू है वो क्या है, अनस्टेबल है, रहता है नहीं रहता है, है ना, चेंज होते रहता है। और पीछे हम लोग नेचुरलिज्म में भी देखें चेंज हो रहा था हमारे नीड के अकॉर्डिंग, नेचर के अकॉर्डिंग, वैसे ही यहाँ PRAGMATISM में भी कि वैल्यू क्या है, अनस्टेबल है, जैसे कि क्लाउड्स में they keep on changing from time to time and reality is still in the process of making. ये भी बहुत बड़ा कीवर्ड है फ्रेंड्स, याद रखना है आप लोगों को। Reality is still in the process of making, ये भी स्टार मार्क दे लो जब नोट्स बनाओगे तो। पीडीएफ बाद में रीड करने का होता है, लेकिन जब साथ में मैं बोलते चलती हूँ और इंपॉर्टेंट है उन लाइन को एक जगह का ज़रूर लिखा करो, very very important for you all. ठीक है, तो रियलिटी क्या है, स्टिल है in the process of making. अब क्या इस लाइन का मतलब है जो समझते हैं। अब फ्रेंड्स हम कुछ चीज़ देखें और यहाँ पे इस पर एक्शन किए, कोई आइडिया ले आए, ठीक है। अब कुछ देर बाद हम क्या देखें, फिर कुछ किए, अभी हम इसको मान लिए रियलिटी, लेकिन फिर कुछ एक्शन किया और फिर कुछ नया विचार आ गया, तो अब रियलिटी ये हो गई, यानी रियलिटी क्या है, अभी भी मेकिंग के प्रोसेस में बनता जा रहा है, बनता जा रहा है बार बार, क्योंकि वैल्यू चेंज होता रहा है, क्योंकि time to time reality change होते जा रहा है, और इसीलिए ये still in the process of making है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने तीन कीवर्ड देखा। सबसे पहला क्या, PRAGMATISM, तीन नहीं चार देखा। क्या, PRAGMATISM में एक्शन, दूसरा क्या देखा कि man is the measure of all things, तीसरा क्या देखा, वैल्यू क्या है, अनस्टेबल है और किसकी तरह है, क्लाउड की तरह है, और चौथा reality is still in the process of making. Fine.
Thus, pragmatism as a school of philosophy believes in practical and utilitarian philosophy. एक और नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट क्या प्रैक्टिकल और यूटिलिटेरियन, यानी आज के ज़माने में जो हमारे ज़रूरत है या यूटिलिटी रखता है वो फिलॉसफी की बात PRAGMATISM करता है। तो ये तो हमने देख चुके थे। यहाँ से जॉन डेवी के शब्दों में बोले कि मानो, मानो बादलों के रूप में अस्थिर होते हैं। मान यानी वैल्यू, मूल्य, ठीक है, मूल्य क्या है, बादलों के रूप में अस्थायी होते हैं। फाइन, वे समय समय पर बदलते रहते हैं और वास्तविकता अभी भी बनाने की प्रक्रिया में है। और वास्तविकता क्या है, अभी भी हम कोई चीज़ कर रहे हैं उसकी प्रक्रिया में है। तत्काल और तत्काल स्थितियों से जुड़े होने के कारण विचार समाप्त होते हैं, ठीक है। यानी कि अगर हम कोई चीज़ अभी का अभी रियलिटी टाइम टू टाइम, तत्काल और तत्काल मतलब टाइम टू टाइम यहाँ बोल रहा है, है ना, तुरंत तुरंत क्या होते हैं, स्थिति से जुड़े होने के कारण विचार समाप्त हो जाते हैं, नया विचार आ जाता है, चेंज होते रहता है, ठीक है। इसीलिए ये वाला की पॉइंट हिंदी में देखो तो वास्तविकता अभी भी बनाने की प्रक्रिया में है, हिंदी वालों के लिए reality is still in the process of making के लिए ये एक की पॉइंट है, हम लिख देते हैं, डोंट वरी सबके लिए। मान बादलों के रूप में अस्थिर होते हैं, दूसरा है ना, तो ये सारा कुछ है, ठीक है। और क्या था वो भी देख लेते हैं, आ जाओ हिंदी वाले की पॉइंट लिख ही लो, बता देते हैं अभी। ये मनुष्य सभी चीज़ों का मापक है। तीसरा, फिर प्रयोगवाद के रूप में भी जाना जाता है, एक्सपेरिमेंटलिज्म, एक्शन, ठीक है। और ये क्रिया सक्रिया, तो हो गया हमारा सारा। और इसके फादर कौन है, चार्ल्स पियर्स। तो ये सब लिख लिए हो आप लोग। नेक्स्ट चलते हैं अब। अब यहाँ से देखो फ्रेंड्स, यहाँ से इतना जो इसके पहले जो बोले वो जो, जो चार पांच पॉइंट बोले वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब जो हम लोग पढ़ेंगे ना उसकी हेडिंग्स अगर ये भी याद रख लोगे ना, सिर्फ ये फंडामेंटल फैक्ट्स और प्रिंसिपल, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ लो, मैंने समझने के लिए ये एक्स्ट्रा पॉइंट लिखा है, है ना। बाकी आपको क्या याद रखना है, ये ये कीवर्ड्स याद रखना है। तो लिखने की ज़रूरत नहीं है, लिखना सिर्फ ये है, ये सब सिर्फ समझने के लिए है और बाद में पीडीएफ से देखने के लिए। तो सबसे पहला changing nature of truth, truth के नेचर को चेंज करना। According to this philosophy the reality, goodness और ब्यूटी it is are और रिलेटिव टर्म, ये सब क्या है, रिलेटिव टर्म्स हैं। These concepts are not predetermined or absolute. They change with the change in person, place, time or circumstances. That is to say, truths are many, है ना। जो बोलता है सच क्या है, बहुत सारा है, है ना।
And they are all in the making to reach the ultimate truth. They are all in the making to reach the ultimate truth. ये सब क्या है, ऐसा करते हैं कि हम जो अल्टीमेट ट्रूथ है वहाँ पहुँचे, है ना। मतलब हम काम करते रहते हैं, काम करते रहते हैं कि हम उस सच्चाई तक पहुँचे, लेकिन जैसे हम इस सच, हमको लगता है ये अल्टीमेट ट्रूथ, यहाँ पहुँचते हैं तुरंत चेंज हो गए, फिर कुछ नया आ जाता है, फिर यहाँ पहुँचते हैं, फिर यहाँ नहीं, ट्रूथ भी क्या है, चेंज होता रहता है, एक्सपेरिमेंटेड, वेरीफाई, एक बार ह्यूमन एक्टिविटी यहाँ वेरीफाई किया, प्रूफ हो गया कि हाँ यही सच है, फिर तुरंत कोई आके या खुद ही हम चेंज करके नहीं ये है, तो वो चेंज होते रहता है। व्हाट इज़ ट्रू टुडे, यानी आज जो सच है ज़रूरी नहीं है कि आगे भी वो सच हो या दूसरे के लिए सच हो या अच्छा हो। Truth is actually that which can be experimented और verified by human activity. Truth क्या ऐसा होना चाहिए, सच कैसा होना चाहिए, जो ह्यूमन की एक्टिविटी के द्वारा वेरीफाई किया जा सके, ठीक है। दस चेंज क्या है, इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है इस फिलोसफी का। फाइन, नेक्स्ट चलते हैं, useful result is the criteria of the truth. Useful result जो है वो क्या है, ट्रुथ का क्राइटेरिया है। If truth is considered fixed, अगर सच को फिक्स माना जाएगा और कर्टेन यानी ऐसा है कि इस पर कोई हैम्पर नहीं आ रहा, पर्दा लगा है, एकदम फिक्स है, वही है, तो ये क्या करेगा, हैम्पर कर देगा प्रोग्रेस ऑफ द वर्ल्ड. जो दुनिया है उसका प्रोग्रेस नहीं होगा अकॉर्डिंग टू PRAGMATISM. और इसीलिए it is the change that will lead to progress, और इसीलिए जब चेंज होता रहेगा तो वो प्रोग्रेस लाता रहेगा, ठीक है। और प्रोग्रेस इज आफ्टर ऑल क्या है, एक वैल्यू वर्ड है, और वैल्यू कैसा होता है यहाँ, इंस्ट्रूमेंटल होता है। फ्रेंड्स देखो एक और कीवर्ड लिख लो, तीसरा, अभी तक मैं दो पॉइंट पर है। पहला क्या कि चेंज, ट्रूथ जो चेंज होते रहता है, दूसरा यूजफुल रिजल्ट ही जो है क्राइटेरिया है ट्रूथ का, अगर उपयोगी है वो रिजल्ट तो हमारे सच्चाई का क्राइटेरिया। और दूसरा वैल्यू यहाँ पे क्या है, प्रोग्रेसिंग होता रहता है, चेंजेस होते रहता है, और इसीलिए वैल्यू कैसा है, इंस्ट्रूमेंटल। अभी तक हम लोग क्या पढ़ते आ रहे थे, वैल्यू एब्सोल्यूट होता है, है ना, फिक्स्ड होता है, ये सब पढ़ते आ रहे थे। अब यहाँ क्या देखें, PRAGMATISM में वैल्यू कैसा होता है, इंस्ट्रूमेंटल होता है। तो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप लोग लिख लोगे। Fine. Solution of the problem is criteria of the truth. Problem का जो भी सॉल्यूशन है वो ट्रुथ का क्या है, क्राइटेरिया है। Human life is full of problems, human का लाइफ क्या है, प्रॉब्लम से फुल ऑफ है। Experiments are carried out to solve this problems. इन सब प्रॉब्लम्स को कैरी करने के लिए एक्सपेरिमेंट क्या है, कैरी किया जाता है। The success of these experiment bring us to the point of truth. इन सब एक्सपेरिमेंट का जो सक्सेस है वो कहाँ हमें सच्चाई तक लेके आता है। In short truth is that which solve the problem of life. अगर शॉर्ट में बोले तो कोई भी प्रॉब्लम ऑफ लाइफ को अगर सॉल्व कर दिया गया है किसी सच्चाई के, ट्रुथ वही है जो हमारे प्रॉब्लम ऑफ लाइफ को सॉल्व कर सके। फॉर एग्जाम्पल, कंप्यूटर सीखने से हमारे अर्निंग बढ़ रहा है, तो ये अभी का सच्चाई क्या है, प्रैक्टिकेबिलिटी यूटिलिटी क्या है, ये कंप्यूटर सीखना, क्योंकि यही सच्चाई है। टाइपिंग सीखने से हमारा अर्निंग ना बढ़ रहा है ना घट रहा है, है ना, इवन और मतलब ना बढ़ रहा है ना स्टैटिक है, क्या हो रहा है, घट रहा है। तो ये टाइपिंग क्या अभी के लिए ट्रुथ नहीं है, ट्रुथ हमारे लिए क्या है, कंप्यूटर सीखना, क्योंकि वो हमारे सीखने की गतिविधि को बढ़ा रहा है। Fine. Knowledge is the result of action. Knowledge क्या है, समथिंग Which is sought out in action, that is ideas are born out of activities. Knowledge क्या है, वो ये बता रहा है कि आइडिया क्या है जो किसी एक्टिविटी से आता हो, करके आ रहा हो, ठीक है। Man learn various activities that he is engage in his long path of life. Man जो है बहुत सारे एक्टिविटीज़ को सीखते हैं जो उस लॉन्ग पाथ में इन्वॉल्व हैं। Social rather than individual values. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट डिफरेंट, PRAGMATISM जो है वो सोसाइटी के फोकस करता है, ठीक है, सोसाइटी की बातों को फोकस करता है। क्यों? सोसाइटी में अलग-अलग लोग हैं, है ना, सबका अपना अपना थिंकिंग है, सब अपने अपने तरीके से काम करते हैं, डेमोक्रेटिक वैल्यू है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या है, बहुत सब्जेक्टिव थॉट आ जाता है। रियलिज्म में हम लोग क्या देखे थे, ऑब्जेक्टिव, है ना। रियलिज्म में हम लोग बोले थे, एक जगह मैंने बोला था कि वो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू रखता है और यहाँ क्या है, सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं। जैसे मैन क्या है, एक सोशल बीइंग है, वो सोसाइटी में ही बॉर्न हुआ है, वहीं जिएगा और वहीं मरेगा, इसलिए उसका एग्जिस्टेंस बिना सोसाइटी का क्या है, मीनिंगलेस है, कोई मतलब ही नहीं है, एब्सर्ड है। इस टर्म का हम लोग एक और जगह यूज़ करेंगे, मैंने अब जानबूझ के अभी ये लिखा है, आगे एक फिलॉसफी पढ़ेंगे वहाँ यूज़ करेंगे, तो उसको एब्सर्ड भी बोलते हैं मीनिंगलेस को, ठीक है। सोशल वैल्यू एंड आइडियल्स क्या है, इंपॉर्टेंट है instead of individual ones, and social values are nothing. यानी अगर instead of individual one social value क्या है, nothing but democratic values. Individual के लिए डेमोक्रेटिक, तो ये वैल्यू क्या है हमको प्रोवाइड करता है, फ्रीडम, इक्वालिटी, टॉलरेंस, रिस्पॉन्सिबिलिटी और जस्टिस। यानी ये जो सोशल वैल्यू है उसके अंदर हम लोग क्या आता है, ये सारा कुछ आता है, फाइन। तो सीधा से याद रखना PRAGMATISM क्या है, सोशल रादर इंडिविजुअल वैल्यू, मतलब मैन क्या है, एक सोशल बीइंग है, हमको इसी सोसाइटी में जन्म लिए, इसी सोसाइटी में जीना है, इसी सोसाइटी में मरना है, और इसीलिए हमारा, अगर हम इस सोसाइटी को नहीं मानेंगे तो हमारा एग्जिस्टेंस कहीं भी मायने नहीं रखता है, ठीक है। तो इसीलिए कौन से वैल्यू को मोर फोकस करता है, सोशल वैल्यू और डेमोक्रेटिक वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं यूटिलिटी ऑफ आइडियाज़। आइडियाज़ की यूटिलिटी की बात करते हैं, जिसके अंदर रियलिटी ऑफ एन आइडिया और principle lies in its utility और usefulness. Any idea और principle which is useful to us is proper and right, otherwise it is wrong. यानी अगर कोई आइडिया जो हमारे लिए सही है और अच्छा है तो वो यूज़फुल है, काम लायक है। लेकिन अगर कोई आइडिया हमारे लिए यूज़फुल नहीं है और अच्छा नहीं है, गलत है, तो वो हमारे काम लायक नहीं है। यानी कि हम यहाँ सब्जेक्टिविटी देख रहे हैं, है ना। हो सकता है वो आइडिया किसी के लिए अच्छा हो, किसी के लिए अच्छा नहीं हो, तो वो आइडिया क्या है, सब्जेक्टिव है, यानी very much subjective, because an idea और thing which useful for one may not be useful for others. हो सकता है मेरा मेरे लिए टाइपिंग यूज़फुल नहीं है भाई, हम जहाँ जहाँ काम करते हैं वहाँ कंप्यूटर का काम ज़्यादा है, लेकिन हो सकता है कोई गवर्नमेंट जॉब में हो जहाँ पे टाइपिंग ही इंपॉर्टेंट है, टाइपिंग के बेसिस पे एग्जामिनेशन होता है, तो उसके लिए वो टाइपिंग ही ज़रूरी है। तो वो क्या सीखेगा, वो टाइपिंग ही सीखेगा। तो क्या हो रहा है, यूटिलिटी ऑफ आइडिया, आइडिया को यूटिलाइज करना है। इसलिए ये कैसा है, सब्जेक्टिव वैल्यू रखता है, क्योंकि सोसाइटी की हर एक बात को फोकस रखता है, तो सोसाइटिकल बात पे चलता है, है ना, और सोसाइटिकल बात पे चलता है तो सब कुछ उसके हिसाब से मूव करेगा, ठीक है, जिसका जैसा होगा वैसा मूव करेगा। फाइन। नेक्स्ट, अब एक ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंस ऑफ मैन पावर। अब यहाँ पे बात करते हैं तो मैन क्या है, एक बहुत पावरफुल और डोमिनेटिंग ऑर्गेनिज्म है यूनिवर्स में, ठीक है। By virtue of his power, अपने पावर से वो क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है अपने इन्वायरमेंट को। Fine, he can change his environment, वो अपने इन्वायरमेंट को चेंज कर सकता है। And make it useful and conducive, और उसको यूजफुल, काम लायक और यूजफुल बना सकता है फॉर इस अपने डेवलपमेंट के लिए और डेवलपमेंट फॉर सोसाइटी के लिए। क्लियर है? मैन पावर का इम्पोर्टेंस पे फोकस करता है pragmatism. Fine, importance of man power, ठीक है। तो मैन क्या है, यहाँ क्या रख, इसके अंदर क्या रखना है कि हम इंसान हैं, हम व्यक्ति हैं, हम अपने हिसाब, अच्छा हमें एक्शन करना है। आप खुद सोचो कि हम एनर्जी अपना वेस्ट कब करते हैं, तभी करते हैं ना जब हमको कोई काम से फ़ायदा मिले। हम इस क्लास को क्यों देखेंगे, तभी देखेंगे ना जब हमको इससे Jrf हो, जब हमको इससे नेट निकले। तो हमारा इम्पोर्टेंस है, मैन पावर का इम्पोर्टेंस है, क्योंकि उस वो खुद ही अपने इन्वायरमेंट में चेंजेस ला सकता है, वो खुद अपने इन्वायरमेंट को ऐसा बना सकता है जो उसके लायक हो, उसके डेवलपमेंट के लायक हो, उसके सोसाइटी के डेवलपमेंट के लायक हो। क्योंकि सोसाइटी डेवलप होगा तो वो डेवलप होगा, वो डेवलप होगा तो होल डेवलप होगा, ठीक है। तो उस पर फोकस करता है। नेक्स्ट बात करते हैं एम्फेसिस ऑन प्रेजेंट, आज पे फोकस करता है, प्रेजेंट पे। ये philosophy does not look into the domain of the past, past पे फोकस नहीं करता। वही रियलिज्म में हम लोग क्या देखे थे, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों पे फोकस कर रहा था, ठीक है। It rather wants to solve the problems on the basis of present experiences, अभी जो एक्सपीरियंस सीख रहे हैं उसके बेसिस पे ये फोकस करता है, यानी कि हम पहले क्या सीखे थे। It does not give importance to the experience of the previous generation, पहले के जनरेशन को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देखता, और इसीलिए ये जो पहले के टैबूज़ हैं, कस्टम्स हैं, ट्रेडिशंस हैं, इन सबको नहीं मानता, अपोज करता है। ये बिलीव करता है सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट रियलिटीज़ पे और लाइफ पे, ठीक है। फिर उसके बाद
ये नहीं याद है।
To make the people think and act in a realistic way, ठीक है, और ये रियलिस्टिक वे में एक्ट करता है। अब प्रिंसिपल ऑफ प्लूरलिज्म की बात करें तो everyone in the society test the truth on the basis of his own way of experimentation. हर कोई इस सोसाइटी में क्या है, सच्चाई पे बेस्ड है, अपने एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड है, इसलिए प्लूरलिज्म यहाँ पे है। हर पर्सन का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू, हर पर्सन का अपना अपना एक्शन, हर पर्सन का अपना अपना आइडियाज़ उसके साथ है, तो इसीलिए ये प्लूरलिज्म पे बेस्ड होता है। एक और कौन सा फिलोसफी है जो प्लूरलिज्म पे बेस्ड होता है? वेरी गुड, रियलिज्म। मोनोइज्म पे कौन बेस्ड था? मोनोइज्म, नेचुरलिज्म, बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट देखते हैं। If truths are many, everyone must be given full freedom to follow one's own path. अगर सच बहुत सारा है तो लोगों को फुल पूरा फ्रीडम होना चाहिए कि अपना कौन सा पाथ को अपनाना है कि हम उस सच्चाई तक पहुँचे। Since the world is in the process of reconstruction, world कैसा है, रिकंस्ट्रक्ट, बार बार बन रहा है, नया हो रहा है, चेंज होते जा रहा है ना, क्योंकि नीड चेंज हो रहा है, टाइम टू टाइम हर कुछ चेंज हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, इसीलिए all this things make the society pluralistic. और ये सब कुछ क्या बनाता है सोसाइटी को, प्लूरलिस्टिक बनाता है। फाइन, नेक्स्ट बात करते हैं reality is still in the making. देखो यहाँ भी आ ही गया अलग से, मतलब further is more helpful and bright in comparison with the present, the world is still in the process of formation and development, है ना। वर्ल्ड क्या है, अभी भी फॉर्मेशन बनने और डेवलप होने के सिचुएशन में है, तो इसीलिए जो रियलिटी है वो अभी भी बन रहा है, अभी भी चल रहा है। सबसे बड़ा फिर ये एंथ्रोपोसेंट्रिक है। एंथ्रो कहीं भी आएगा मतलब मैन से समझना, ह्यूमन बीइंग से समझना, और इसीलिए यहाँ पे ह्यूमन का एक्सपीरियंस क्या है, सेंटर ऑफ रियलिटी है। ह्यूमन एक्सपीरियंस क्या है, सेंटर ऑफ रियलिटी है। क्लियर, तो ये भी एक की पॉइंट हो गया। अब एक बार हम लोग सबको रिकॉल कर लेते हैं। सबसे पहला क्या था, ट्रूथ जो है क्या होता रहेगा, एक सेकेंड कोई ब्लैंक पेज पे करते हैं ताकि अच्छे से हो, है ना। हम्म, चलो सबसे पहला क्या है, ट्रूथ कैसा होना चाहिए, चेंजेबल होना चाहिए, फाइन। दूसरा रियल क्राइटेरिया ऑफ ट्रूथ क्या था, वही ट्रूथ जो यूजफुल हो, प्रैक्टिकेबिलिटी हो। थर्ड क्या था, हम लोग किस कौन से वैल्यू पे फोकस करते हैं, सोशल और डेमोक्रेटिक वैल्यू पे। और वैल्यूज़ होता मेनली कैसा है यहाँ पे, इंस्ट्रूमेंटल होता है, ठीक है। चौथा हम लोग किसको अपोज करते हैं, अपोज करते हैं ओल्ड कस्टम्स, ट्रेडिशंस, वैल्यूज जो फिक्स्ड हैं उन सबको। और इसमें हम लोग करना क्या होता है, एक्शन, और वो एक्शन किस पे डिपेंड होता है, मैन पे। और इसीलिए इस मैन क्या है, सबसे इम्पोर्टेंस है, यानी importance of man power. Fine.
फिर ये किस पे फोकस करता है? हमारे आज पे और कल पे, प्रेजेंट और फ्यूचर पे। और वही पास्ट की बात करें तो पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर तीनों पे कौन फोकस कर रहा था हमारा? रियलिज्म। वेरी गुड। सब फिर नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट क्या है? Reality in making. Reality in making यानी reality is still in making, अभी भी रियलिटी चल रहा है, अभी भी बन रहा है, चेंजेस आ रहा है, तो reality is still in making. आठवां बात करें तो अब इतना सारा कुछ है तो आप बताओ अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपने बारे में सोचना, अपने हिसाब से काम करना, मेरे लिए ये यूज़फुल है तो हम ये करेंगे, मेरे लिए वो यूज़फुल है तो हम वो करेंगे, तो इन सब चीज़ के लिए क्या है, सब्जेक्टिविटी आ जाता है। फाइन। और जब बहुत सारे थाउट थॉट्स हो जाते हैं, बहुत सारा सोच विचार हो जाता है, तो क्या प्रिंसिपल ऑफ प्लूरलिज्म आ जाता है। फाइन। तो ये सारा एक कीवर्ड था। अब हिंदी वालों के लिए भी साथ साथ चल चलते हैं एक बार। तो प्रकृतिवाद का दर्शन निम्नलिखित मूलभूत तथ्यों में विश्वास रखता है। मतलब ये जो नी-, नीचे बेसिक सब है, सबसे पहला सत्य का स्वरूप बदलना, ट्रुथ हमेशा चेंज होते रहता है, है ना। यानी इस दर्शन के अनुसार सत्य, वास्तविकता, अच्छाई और सुंदरता आदि सभी सापेक्ष शब्द है, है ना। और ये ट्रुथ कैसे बदलते रहता है? व्यक्ति, स्थान, समय या परिस्थितियों में परिवर्तन के साथ बदलते रहता है। फाइन। नेक्स्ट, उपयोगी परिणाम सत्य की कसौटी है। यानी अगर हम कोई ट्रुथ इस्टेब्लिश किए हैं तो वो ट्रुथ कब होगा उपयोगी, वो सत्य कब होगा? जब हमारे लिए वो उपयोगी हो, यूजफुल हो, रिजल्ट काम का हो, महत्वपूर्ण हो, ठीक है। फिर समस्या का समाधान सत्य का मापदंड है। यानी अब एक और ट्रुथ का एक और क्राइटेरिया क्या है, अगर वो हमारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो, हमारे समस्या का समाधान हो, तभी वो ट्रुथ है। यानी मानव जीवन किससे भरा है? समस्याओं से भरा है। इन समस्याओं को हल करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं और इन समस्याओं का हल प्रयोग किए जाते हैं। और अगर इन प्रयोगों की सफलता हमें सच्चाई की ओर ले जाती है, अगर सफलता हुआ तो वो कहाँ ले जाएगी? सच्चाई की ओर ले जाएगी, और वो क्या है? सत्य है, ठीक है। ज्ञान क्रिया का परिणाम है। नॉलेज कहाँ से आ रहा है? एक्शन से। हम एक्सपेरिमेंट करेंगे तो नॉलेज आएगा, फाइन। और हम लोग एज ए ह्यूमन बीइंग बहुत सारा नॉलेज सीखते हैं। सामाजिक बल्कि व्यक्तिगत मूल्य, सामाजिक होना चाहिए ना कि व्यक्तिगत, इंडिविजुअल नहीं, social rather than individual values, सामाजिक वैल्यू पे ज़्यादा फोकस करता है, ठीक है। यानी व्यक्तिगत मूल्यों के बजाय इंस्टेड ऑफ इंडिविजुअल वैल्यू किस पे फोकस करता है? सामाजिक और आदर्श महत्वपूर्ण है, यानी कि लोकतांत्रिक मूल्य। सामाजिक मूल्य और लोकतांत्रिक मूल्य के अलावा और कुछ नहीं है, ठीक है।
अब विचारों की उपयोगिता, यानी जो आइडियाज़ आ रहा है जो यूज़फुल होना चाहिए, काम का होना चाहिए, यानी अगर वह उचित है और सही है तो वो उपयोगी है हमारे लिए, अन्यथा क्या है, गलत है, उपयोगी नहीं है। यह दर्शन बहुत अधिक व्यक्तिपरक है, यानी सब्जेक्टिव है, व्यक्ति, हर व्यक्ति की बात रखता है, क्योंकि एक विचार या चीज़ जो किसी के लिए उपयोगी है वह जरूरी नहीं दूसरों के लिए उपयोगी हो सकती है। ठीक है। जनशक्ति का महत्व रखता है, यानी कि मैन पावर का। मनुष्य ब्रह्मांड में एक बहुत शक्तिशाली और प्रभावी जीव है। अपनी शक्ति से आधार पर वह अपने वातावरण को बदल सकता है और समाज के लिए अपने विकास और विकास के लिए उपयोगी और अनुकूल बना सकता है। ठीक है। वर्तमान पर जोर, यह दर्शन अतीत के क्षेत्र में नहीं दिखता है। यह वर्तमान अनुभवों के आधार पर वर्तमान समस्याओं को हल करना चाहता है। यह पिछली पीढ़ियों के अनुभव को महत्व नहीं देता है, इसलिए यह पुराने रीति रिवाज, परंपराओं और का विरोध करता है, है ना। पहले जो पुराने कस्टम्स, ट्रेडिशंस चलते आ रहे हैं उनको क्या करता है, विरोध करता है। फिर बहुलवाद का सिद्धांत, बहुलवाद के सिद्धांत में क्या है, पहले ही बोले बहुलवाद के सत्य बहुत है, अनेक है, एक नहीं कई सत्य आते हैं, और इसी एक नहीं कई सत्य को अपनाने के लिए हम लोग अपने अपने मार्ग को अपनाते हैं, अपने अपने मार्ग पे चल चलते हैं, और जिसके कारण पूर्ण स्वतंत्रता दी जाती है या दी जानी चाहिए। और चूँकि दुनिया पुनर्निर्माण यानी बार बार बन रही है, चेंज हो रही है और विकास की प्रक्रिया में है, इसलिए समय के परिवर्तन के साथ वास्तविकता की प्रकृति भी बदल जाती है, यानी जो रियलिटी है वो भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। और ये सभी बातें समाज के बहुलतावादी यानी प्लूरलिज्म को फोकस करता है। ठीक है। Reality is still in making, बनाने में अभी भी वास्तविकता, यानी कि अभी भी रियलिटी क्या है, बन रहा है, बनता चल रहा है, चेंज होता चल रहा है, है ना। यानी वर्तमान के साथ तुलना में भविष्य अधिक उपयोगी और उज्जवल है, क्योंकि भविष्य क्यों अधिक उपयोगी और उज्जवल है, क्योंकि हमको पता है कि अभी ये काम है उपयोगी है, लेकिन आगे हम इस पर और काम कर रहे हैं और कुछ नया लेके आ रहे हैं, तो कुछ नया और अच्छा लेके आए होंगे ना, तो इसीलिए भविष्य और उपयोगी और अच्छा है, यानी फ्यूचर हमारे लिए और भी अच्छा है। फाइन। दुनिया अभी भी गठन और विकास की प्रक्रिया प्रक्रिया में है, यानी कि जो वर्ल्ड है वो अभी भी क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है एंड डेवलपमेंट के फॉर्म में है। यह मानव केंद्रित है, ये ह्यूमन बीइंग एंथ्रोपोसेंट्रिक है, क्योंकि मानव ही एक्सपीरियंस को इकट्ठा करेगा, वास्तविकता के केंद्र में मानव अनुभव, ह्यूमन एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। ठीक है। अब हम लोग फॉर्म्स ऑफ PRAGMATISM बात करते हैं, पर उसके पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं फॉर्म्स ऑफ नेचुरलिज्म। तो फॉर्म्स ऑफ नेचुरलिज्म और फॉर्म्स ऑफ रियलिज्म, मैं बीच बीच में इसलिए ये सब ले आती हूँ ताकि आप लोग भूलो नहीं, है ना। तो सबसे पहले फॉर्म्स ऑफ नेचुरलिज्म के लिए बताओ क्या पढ़े थे हम लोग, ट्रिक क्या रखे थे नेचुरलिज्म के लिए? हाँ, very good, P M B. और रियलिज्म के लिए हम लोग कुछ ट्रिक रखे थे, नहीं, उसके लिए हम लोग सीधा सीधा रियलिज्म पे क्या बात किए थे कि ये सो ह्यूमनिस्टिक, सोशल, इसके हम लोग अंदर क्या रखना था उसके नाम के ट्रिक रखे थे कि इसके एक्सपोनेंट्स कौन है। Humanistic realism, social realism, sense realism और नियो रियलिज्म। जिसमें ह्यूमनिस्टिक में हम लोगों ने क्या रखा था कि पहले चार बेटे में से पहले तीन बेटे कौन कौन, इरास्मस, रिबेलियस और मिल्टन, है ना। इरास्मस, रिबेलियस और कौन था, मिल्टन, किसका, ह्यूमनिस्टिक रियलिज्म में। फिर सोशल रियलिज्म में हम लोग चौथे बेटे को रखे थे, वो कौन था, मोंटैग्ने, और साथ में उसकी मम्मी को रखे थे, है ना, वो कौन थी, लॉके। फिर सेंस रियलिज्म में हम लोग किसको रखे थे, सबको रखे थे, बेकॉन को रखे थे, मलकैस्टर को रखे थे जो उसका फ्रेंड था। फिर जहाँ पे अफेयर पकड़ा गया था कमेनियस, वहाँ और कैसे बताया गया था, झटके में यानी रटके में। और लास्टली किसको रखे थे, नियो रियलिज्म। नियो रियलिज्म में कौन था, बेकॉन जिसके साथ अफेयर चला रहा था वो कौन थी, Bertrand Russell, Whitehead, sorry Whitehead थी, है ना। और, अ, जासूसी किसने किया था, मलकैस्टर के साथ मिलके, रसेल ने। तो इस तरह से हम लोग याद किए थे forms of realism. Forms of idealism, forms of naturalism में क्या क्या याद किए थे, पी एम बी। फिजिकल किसने दिया था, डेमोक्राइटस ने। मैकेनिकल, जहाँ मैकेनिक्स यानी ह्यूमन को क्या माना गया था, इंस्ट्रूमेंट, और बायोलॉजिकल में मैन क्या था, ऑफस्प्रिंग था नेचर का, है ना। तो ये बात किया। तो उसी तरह से अब हम लोग बात करते हैं PRAGMATISM के फॉर्म्स का। फॉर्म्स ऑफ PRAGMATISM में बात करेंगे तो सबसे पहला फॉर्म क्या है, ह्यूमनिस्टिक। सबसे पहला फॉर्म है ह्यूमनिस्टिक, यानी जो भी हमारे पर्पस को फुलफिल करेगा या सेटिस्फाई करेगा वही सच है। इसमें यही बोलता है ह्यूमनिस्टिक फॉर्म ऑफ PRAGMATISM में यही बोलता है, जो भी हमारे पर्पस को सेटिस्फाई करेगा, सच बैठाएगा, वही क्या है, ह्यूमनिस्टिक PRAGMATISM है। दूसरा एक्सपेरिमेंटल। एक्सपेरिमेंटल क्या, हम जो भी एक्सपेरिमेंट करेंगे वो वेरीफाई होगा तो वो ट्रू है, तो वो एक्सपेरिमेंटल PRAGMATISM है। फिर क्या है, बायोलॉजिकल। बायोलॉजिकल क्या है, सोसाइटी में एडजस्ट करना, इन्वायरमेंट में एडजस्ट करना, डार्विनियन थ्योरी ऑफ सिलेक्शन, ये क्या है, थ्योरी ऑफ सिलेक्शन है डार्विन का। फाइन। तो ये हमारे पर्पस को अगर फुलफिल कर रहा है, हमारे डिजायर को सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये क्या है, बायोलॉजिकल PRAGMATISM है, फॉर्म्स ऑफ PRAGMATISM है। तो ये सारा कुछ होता है। फाइन। अब देखो याद, इसको कैसे याद रखेंगे, उसके लिए तो मैंने ट्रिक दे दिया, एच एच एस एस और एन, है ना, ह्यूमनिस्टिक, सोशल, सेंस और नियो। इसमें भी और क्या ट्रिक दिए थे कि जो ह्यूमन है कहाँ रहेगा, सोशल में रहेगा और कैसे ऑब्जर्व करेगा, सेंस के साथ ऑब्जर्व करेगा, और नियो रियलिज्म। और ये सारा उसका ट्रिक भी था PRAGMATISM का, फाइन। लेकिन उसी तरह से अगर हम बात करें नेचुरलिज्म में हम लोग क्या देखे थे, पी एम बी। अब फ्रेंड यहाँ जो PRAGMATISM में हम लोग किसके बाद पढ़े, रियलिज्म और नेचुरलिज्म के बाद पढ़े PRAGMATISM। तो देखो तो, अ, रियलिज्म में ह्यूमनिस्टिक, सोशल, सेंस और नियो था। तो देखो तो क्या ह्यूमनिस्टिक उठ के यहीं पे आ गया है और इसका बायोलॉजिकल उठ के यहाँ आ गया है। एक PRAGMATISM में एक ही एक्स्ट्रा फॉर्म याद रखना पड़ेगा ना, वो क्या है, एक्सपेरिमेंटल, ठीक है। और ऐसे याद रख लो बे, हम लोग कहते हैं ना बे बहुत बेकार है, हम नहीं करेंगे, तो बस उससे याद रख लो बे, बे से बायोलॉजिकल, एक्सपेरिमेंटल और ह्यूमनिस्टिक। और भी कुछ भी घटिया आप लोग बना सकते हो, ठीक है ना। मैंने, मैं ऐसी हँसते पढ़ते खेल अपने सारे चैप्टर्स को याद किया था, तो मैंने आप लोग को ये बता दिया, आप अपने हिसाब से कुछ भी रख सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया PRAGMATISM में फॉर्म्स। हिंदी में समझ लेते हैं। मानवतावादी, जो कुछ भी हमारे उद्देश्य को पूरा करता है, हमारी इच्छा को पूरा करता है, हमारा जीवन सत्य, वही हमारे लिए उपयोगी है, जिसको ह्यूमनिस्टिक PRAGMATISM कहते हैं। प्रायोगिक में क्या बोलते हैं, जो कुछ भी प्रयोगात्मक रूप से सत्यापित किया जाए, यानी एक्सपेरिमेंटली प्रूफ कर दे, उसको कहते हैं प्रायोगिक, एक्सपेरिमेंटल PRAGMATISM, ठीक है। और जैविक की बात करें तो समाज में समायोजन और इन्वायरमेंट, डार्विनियन चयन का सिद्धांत को क्या कहते हैं, जैविक, यानी डार्विन का जो थ्योरी ऑफ सिलेक्शन था, सिलेक्शन क्या था, जो फिटेस्ट है वो सर्वाइव होगा, वो सिलेक्ट होगा, तो वो होता है इसमें PRAGMATISM में के फॉर्म ऑफ, है ना। तो ये क्लियर हो गया ह्यूमनिस्टिक, एक्सपेरिमेंटल और बायोलॉजिकल, फाइन। आज इसके आगे थोड़ा सा देख लेते हैं मेटाफिजिक्स। तो मेटाफिजिक्स की अगर हम बात करेंगे तो इसका मेटाफिजिक्स क्या रिजेक्ट करता है area of philosophical inquiry, philosophical inquiry को रिजेक्ट करता है, क्योंकि हम लोग इस मेटाफिजिक्स में क्या क्वेश्चन करते हैं, यही ना, क्या वो सच है, क्या वो रियल है, क्या गॉड एग्जिस्ट करते हैं, क्या गॉड एग्जिस्ट नहीं करते हैं, अगर गॉड है तो कैसा है, अगर यूनिवर्स है तो कैसा है, है ना। यही सब क्वेश्चन फिलोसफी क्वेश्चन करते हैं मेटाफिजिक्स में। लेकिन यहाँ पे इस मेटाफिजिक्स को नहीं मानता है, रिजेक्ट कर देता है, ठीक है। ये बोलता है कि प्रैक्टिकल एस्पेक्ट क्या है, रिजेक्ट करता है मेटाफिजिक्स को as an area of philosophical inquiry, ना बिलीव करता है उस पर, practical belief in place of thinking about cosmos, यानी यूनिवर्स के बारे में सोचने से अच्छा है किस पे सोचो, प्रैक्टिकल चीज़ों के बारे में, प्रैक्टिकलिटी की बात करो, ठीक है।
सोल क्या है? सेकंड नेम है माइंड का, दिमाग का दूसरा नेम है आत्मा, और वो क्या है? एक्टिव एलिमेंट है, इसीलिए यहाँ पे है। लेकिन सोल है, गॉड है, ये सब कुछ नहीं है। वो इसने ये नहीं बोलता है कि सोल एग्जिस्ट करता है, गॉड एग्जिस्ट करता है, नहीं। अगर सोल है तो वो क्या है? माइंड है, और माइंड क्या है? एक एक्टिव एलिमेंट है जो हर समय क्रिया करते रहता है, ठीक है। और रियलिटी कॉन्स्टेंटली चेंज होते रहता है, फिक्स्ड नहीं होता, वो चेंज होते रहता है, ठीक है। और रियलिटी हम डिटरमाइन कैसे करते हैं? तो वह इंडिविजुअल के एक्सपीरियंस से डिटरमाइन करते हैं। जो इंडिविजुअल का एक्सपीरियंस होगा हम उससे डिटरमाइन करते हैं रियलिटी को। फाइन, तो ये है। फिर और बात करें तो एपिस्टेमोलॉजी, ठीक है। अब एपिस्टेमोलॉजी की बात करते हैं। एपिस्टेमोलॉजी क्या है? रिक्रिएशन है नॉलेज, एक्सपीरियंस को हम एक रिक्रिएट करते रहते हैं, बदलते रहते हैं, चेंज करते रहते हैं और आगे बनाते रहते हैं और इकट्ठा करते रहते हैं। और हम जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस इकट्ठा करेंगे उतना ज़्यादा नॉलेज गेन करेंगे। यानी मेन एलिमेंट क्या है नॉलेज का? हमको नॉलेज कहाँ से मिलेगा? तो एक्सपीरियंस से मिलेगा, ठीक है। यानी अब इस एक, मतलब इस एक्सपीरियंस को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए दो तरह के नॉलेज होते हैं, एक इमीडिएट नॉलेज और दूसरा मीडिएटेड नॉलेज। इमीडिएट मतलब तुरंत, है ना, जो चल रहा हो, अंडर गोइंग, उस प्रोसेस में है। और मीडिएटेड नॉलेज का मतलब, मीडिएटेड का नॉलेज का मतलब एक्सपीरियंस का इंटरेक्शन कर रहे हैं हम किसके साथ? ह्यूमन के साथ और इन्वायरमेंट के साथ, है ना। ह्यूमन और इन्वायरमेंट के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, एक्सपीरियंस बन रहा है, इंटरेक्ट कर रहे हैं, एक्सपीरियंस ले रहे हैं, हम वहाँ जा रहे हैं, यहाँ जा रहे हैं, हर जगह से इकट्ठा कर रहे हैं, अपने अपने अनुभव को इकट्ठा किए जा रहे हैं, तो हम एक्सपीरियंस इकट्ठा कर रहे हैं, जिसको बोलते हैं मीडिएटेड नॉलेज। और इसको क्या बोलते हैं? इमीडिएट नॉलेज। फाइन। नॉलेज किस पे बेस्ड है? एक्सपीरियंस क्या है? ट्रू है। नॉलेज जो बेस्ड है ऑन एक्सपीरियंस इज ट्रू, वो सच है। इम्फेसिस करता है फंक्शनल नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग पे, फंक्शनल नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग इस पे भी इम्फेसिस करता है। फाइन, तो ये चीज़ है एपिस्टेमोलॉजी इसका। अब एक्सियोलॉजी की बात करते हैं तो एक्सियोलॉजी में क्या है, हम वैल्यू की बात करते हैं ना, जो कि मेरा यहाँ फिक्स नहीं है, चेंज होता रहेगा, किसकी तरह है? क्लाउड की तरह है, ठीक है। मैन पावर के वैल्यू, मैन पावर की बात करते हैं तो मैन पावर का एक्सपीरियंस भी क्या है, बदलते रहता है, ट्रूथ आइडिया सब बदलता है यहाँ पर, ठीक है। सोशल स्किल्स चिल्ड्रन में अलग अलग डेवलप होते हैं, कोई भी कार्य क्या फिक्स्ड नहीं है कि हर ये सीखने के लिए यही एक्टिविटी करना, नहीं, अलग अलग एक्टिविटी हम करते रहते हैं। हिंदी में देख लेते हैं, तत्व मीमांसा की जांच के रूप में तत्व मीमांसा को अस्वीकार करता है, यानी रियलिटी की बात नहीं करता है, विश्वास नहीं करता, ब्रह्मांड के बारे में सोचने की जगह पे क्या सोचना है, व्यवहारिक विश्वास को सोचना है। आत्मा का दूसरा नाम है मन छूट गया यहाँ पे, मन, ठीक है, माइंड, बुद्धि, और यह क्या है, सक्रिय तत्व है, एक्टिव एलिमेंट है। वास्तविकता क्या है, लगातार बदल रही है यहाँ पर। ज्ञान मीमांसा की बात करें तो अनुभव का मनोरंजन क्या है, ज्ञान है, और ज्ञान का मुख्य तत्व ही क्या है, अनुभव। यानी ज्ञान कहाँ से आया, अनुभव से आया, और अनुभव से क्या आएगा, ज्ञान आएगा, यानी ये एक दूसरे से रिलेटेड है। अनुभव का पुनर्निर्माण ज्ञान दो प्रकार का, एक तत्काल ज्ञान जो तुरंत अभी अभी चलते रहता है, मिलता है, और एक मध्यस्थता ज्ञान यानी किसी के बीच में, यानी वो कौन है, इन्वायरमेंट के साथ हम इंटरेक्ट करते हैं, इन्वायरमेंट में हम रहते हैं, उस प्रकृति में हम रहते हैं और वहाँ हम इंटरेक्शन करते हैं, जिसके कारण क्या होता है, हमें नॉलेज मिलता है। अनुभव के आधार पर ही ज्ञान सत्य है, अगर कोई एक्सपीरियंस के बेस पे नॉलेज है तो वही सत्य है। कार्यात्मक ज्ञान यानी जो एक्टिव नॉलेज है उस और उसके समझने पे ज़्यादा जोर देना चाहिए, ठीक है। मूल्य मीमांसा क्या है, वो ये कि पूर्व निर्धारित सत्य, विचार और मूल्य पर विश्वास नहीं करता है, बच्चों में सामाजिक कौशल विकसित करता है और कोई एक्ट जो है वो तय नहीं है, यानी कोई भी वैल्यू जो है वो फिक्स्ड नहीं है। अब फ्रेंड्स बाकी ये सब बच गया एजुकेशनल प्रिंसिपल्स, इसके अंदर भी बहुत सारा एक्सप्लेनेशन है, इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। फाइन, आज ऑलरेडी 46 मिनट हो चुका है। Thank you, like comment and subscribe. And हाँ, मैंने कुछ लोगों का नाम स्टार्टिंग में लिया था, ये उन लोगों का नाम है जो मुझे वीडियोस देखने के बाद मुझे स्पेशली पर्सनली मैसेज भी करते हैं कि हाँ आज के टॉपिक में ये क्या क्वेश्चन था या कुछ भी। और भी हैं लाइक सुजान, ये भी मेरे वीडियो को देखता है और ये टॉप भी किया था मेरे टेस्ट में। एंड और भी कुछ कुछ हैं जिनको मैं नहीं जानती पर्सनली, बट I know वो लोग मेरे वीडियोज़ को देखते हैं, तो उन लोगों को भी, बट हाँ इनको जानती हूँ, ये मेरे से हर समय क्वेश्चन पूछते रहते हैं, तो इसलिए मैंने इन लोगों का नाम लिया। और मैं इन पे फोकस इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मेरे दिमाग में तो रहेगा ना कि हाँ भाई ये मेरे को अगर पूरा देख रहे हैं, मेरे पे पूरा ट्रस्ट कर रहे हैं, तो मैं इनको हेल्प करूँ, तो बस इसलिए। फाइन। और बहुत सारे बच्चे ऐसे जो प्लस में हैं फिर भी मुझे देखते हैं, तो डोंट वरी। अब अगर आप प्लस में हो तो आप आइकॉनिक में मुझे मिल सकते हो, वहाँ मैं आपको हर एक चीज़ से गाइड करूँगी, एवरीथिंग, कोई टॉपिक हो, कोई कंटेंट हो, कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू हो, जहाँ आप समझना चाहते हो वहाँ मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। मेरे कोड से आओगे तो डायरेक्ट मुझसे आइस ब्रेकिंग सेशन होगा, जहाँ मैं आपसे डायरेक्ट एज अ वीडियो सामने सामने लाइव चैट होगा, लाइव टॉकिंग होगी, आपका कहाँ प्रॉब्लम है, क्या है, आपकी हर एक प्रॉब्लम्स को समझा जाएगा। क्योंकि अगर आप मेरे कोड यूज़ करोगे तो डायरेक्टली मेरे को एज अ कोच मैं आपके सामने मिलूँगी, है ना, तो वो है, तो वो कोड मैं आप लोगों को जल्दी ही प्रोवाइड करा दूँगी। फ़िलहाल आप तब तक मेरे वीडियोस को देखो, लाइक करो, कमेंट करो एंड सब्सक्राइब करो। And thank you all of you, या आपके सपोर्ट से ही पॉसिबल हुआ है, आप लोगों ने ही मुझे मोटिवेट किया कि go for the Unacademy, try for the Unacademy. अगर और सबसे ज़्यादा मुझे शर्मिष्ठा, और really thank you for this. आप रोज़ पूछते थे अनअकैडमी से क्या रिप्लाई आया, अनअकैडमी से क्या रिप्लाई आया, तो यही रिप्लाई आया एंड वो कल आया था। तो मैं ये इन्फॉर्मेशन आज आपको शेयर करना चाहती थी।
आज दो बजे मीटिंग थी, चार बजे मीटिंग फिनिश हुई है, तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए अभी ये वीडियो डाली हूँ। Thank you, have a nice day. और प्लीज़ फ्रेंड जो लोग देखते हो एटलीस्ट लाइक करो ना, लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है, मुझे अच्छा लगेगा। एटलीस्ट फ्री लर्नर्स तो लाइक कर ही सकते हो। चलो प्लस लर्नर वीडियोस देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते, बट जो फ्री लर्नर्स है वो तो लाइक कर सकते हो ना, तो लाइक करो। Okay, thank you and have a nice day.